प्लान करने की कोशुष कर रहे हैं तो है। प्लानिंग थी वो successful रही है उसी तरह से momentum को बनाए रखें आपके लिए positivity indicator है लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी अब ठीक होता हुआ नजर आएगा और negotiating situation में अगर आपकी परिस्तिती देखें तो काफी प्रभावशाली होगी चाहे वो नौकरी के संदर्ब में हो या कोई अगर विवाद हो रहा हो और उसमें अगर आपको negotiate करने वाले हो तो बात करते हैं ब्रिशवराशी वालों के लिए ब्रिशवराशी वालों आज के दिन सुजबूच का परिशे दीजे अपने मन को शांत रखिए सारे options को रिव्यू करिए और आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई न कोई पॉजिटिव रास्ता जरूर देख पाएंगे बात करते हैं मिथुन राशी वालों के लिए आपके लिए परिस्ति नई खरीदने से भी संबंद रख सकता है चेंज ऑफ सिटी भी हो सकता है चेंज ऑफ कंट्री भी हो सकता है चेंज ऑफ ओगनाइजेशन भी हो सकता है दीजी वैपार में कुछ ना कुछ अडिशन भी हो सकते है कुछ ना कुछ पॉजिविटिविटी आपके लिए इंडिक की तरफ लेकर जाएगा विगत कई दिनों से जिस परिस्थिती में आप जी रहे थे या जिस तरह के प्रयास आप कर रहे थे वो काबिले तारीफ हैं आपकी सिचुएशन पॉजिटिव हैं मन को और स्ट्रॉंग रखिये और आगे बढ़ते चलिए आपको सब तरफ से अपने देखने को मिलेंगे बात करते हैं सिंग राशी वालों के लिए आपके लिए परिस्थितियां बिल्कुल रहेंगी मन आपका बिल्कुल शांत रहेगा और से भरे रहेंगे पराक्रम में विर्दी रहेगी आप अज के दिन कुछ महत्वपूर्ण कारे आप टेक अप कर अगर उसको आप अपने जीवन में इन्वाइब करेंगे तो देखेंगे आपके लिए पॉजिटिविटी और आ रही है बात करते हैं कण्यराशी वालों के लिए आज के दिन के मैं बात करों तो आज का दिन आपके लिए कुछ ना कुछ तनाव से भरा हो सकता है हाथ तोर सिचुईशन को इंटक्ट रखें, मन को बिलकुल कंट्रोल में रखें, साथ ही साथ उन सभी नकरात्मक तक्थिओं को यक दिविशेश को अवस्थाओं को सिचुईशन को अपने जीवन से निकाल दे या इग्नॉर करने की कोशिश करें जो आपको स्ट्रेस्फुल सिचुई सिचुईशन की तरफ भी प्रेरित होंगे, बात करते हैं तुला राशी वालों के लिए, तुला राशी वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करते हुए कोई महत्वपुन निरने आप अपने और अपने परिवार की पॉर्टंटी डील को फाइनलाइज कर सकते हैं, जो आपके real estate matters में help कर सकती है, या आपके property असमबंदी matter मैटर्जै हो आप नए property में निवेश करके या नए घर में move करना चाहते हैं या अपना घर sale करना चाहते हैं, जिस भी इस तरह के कोई issues से अग आप जूज रहे हैं त विश्यक राशी वालों आज के दिन के मैं बात करूं तो आज का दिन पॉजिटिविटी को इंब्रेस करते हुए आपके लिए भी महित्रपूंड कोई सूचना संकेत या अवसर लाकर सामने खड़ा कर सकता है लेकिन आज के दिन आपकी स्टेट या मेंटल स्टेट में कहूं कंफ्यूस्ट बनी हुई है तो आज के दिन अपने निरनायक पक्ष को आपको थोड़ा सा बल देना है मजबूत करना है मजबूती के साथ खड़े रहना है और उसी में फिर एक बेस्ट ऑप्शन आपको लेना है कारिशेतर में कोई मेंत्रपूंड आज के दिन आपको काम म आज के दिन निभाने की या बिताने की कोशिश करनी चाहिए बात करते हैं धनुराशी वालों के लिए परिस्तितियां धनुराशी वालों आपके लिए बिल्कुल अनुकूल रहेंगी मन आपका शांत रहेगा आज के दिन आपका उमीदों से या अफसरों से भरा हो सकता है कार शेतर में positivity आपको देखने को मिलेगी लंबे समय से चल रहा कोई रिण अगर हो तो वो भी अफसाजा होता हुआ नजर आएगा यानि कि repayment capacity बढ़ेगी साथी साथ आज के दिन अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं और खास तोर पे अगर आप property matters में या कुछ नया घर लेने की सोच रहा है तो आज के दिन आपके सामने एक मेत्वपून डील आ सकती है आज के दिन परिवार के द्वारा या परिवार के साथ बिताया गया समय या परिवार के सदस्यों को दी गई राए या परिवार के सदस्यों से ली गई राए आपके लिए कफी जादा महत्वरपूर्ण मानी जा सकती है बात करते हैं मकरशाशी वालों के लिए आपके लिए परिस्तितिया नुकूल रहेंगे मकरशाशी वालों मन आपका शान्त रहेगा positivity को embrace करिए सकरात्मक बने रही है आपने सुचारू ढंक से जैसी आपने विवस्ताएं क्रेट करी है जिस तरह से आपकी लाइफ चल रही है वैसे ही चलने दे कुछ खास आपको उसमें efforts करने की जरूरत नहीं है positivity आपने अपने लिए indicate कर ली है इसी तरह से चलते चलें कुछ नयापन आज के दिन देखने को नहीं मिलेगा लेकिन आप उजर से भरपूर अपने आपको पाएंगे परिवार का support भी आपको निरंतर मिलता रहेगा बात करते हैं कुम्बराशी वालों के लिए आपके लिए positivity कुम्बराशी वालों बनी हुई है मन आपका शांत है विजारधारा है आपकी प्रबल है आपके परिवार के प्रती जो रुजहान इंटरस्स या उतरदायत्व की पूर्ती करने का जो एक आपने निष्ठा है आपकी ये निष्ठावान जिस तरह से आप परिवार के प्रती समर्पित रहते हैं आज उसमें थोड़ा सा इडाफा या बड़ोतरी होते हुए देखेंगे परिवार में कोई ना कोई गुड नीउस आ सकती है गेट टुगेधर हो सकते है कोई छोटा मोटा जो भी अगर आप परिवार के साथ समय बिताएंगे तो अपने आपको और आप रजविनेट कर पाएंगे और मजबूती के साथ quality time जो बिताया गया वो आपको और रजविनेट करके और mental challenges को overcome करने के लिए आपको आज के दिन आत्म प्रेरित करके जा सकता है परिवार के साथ traveling भी indicative है सेकिन हाफ के दोरान चोटी मोटी स्वासमंदी चिंताएं हो सकती है तो खान पान का नियंत्रन या उस पर ध्यान देने की जरूरत है बात करते हैं मीन राशी वालों के लिए आपके लिए सिचुवेशन अनुकूल हैं मीन राशी वालों पॉजिविटी को इंब्रेज करिया आगे बढ़ते चली जिससे आप सब तरफ से अपने लिए कुछ ना कुछ क्रियेट कर पाएं अगर आप अपनी सिचुवेशन को पॉजिव रखेंगे अपनी मन को शांत रखेंगे विचारधाराओं को प्रबल रखेंगे अपने लिए टाइम निकाल पाएंगे और लाइ निरने ले रहे हैं या सोच रहे हैं तो आज के दिन वह परिस्तिती आपके लिए सामने आती हुई आपको दिख सकती है कार शेत्र में भी स्थिरता बनी रहेगी इसी के साथ मुझे आगया दिजे कल फिर हाजरोंगी नमस्कार